Hi friends, आज का टॉपिक है how to convert AC to DC, अर्थात एसी को डीसी में कैसे बदलना है। ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट डीसी से ही चलता है, जैसा टीवी, कंप्यूटर, चार्जर, यानी और भी बहुत सारे सामान। इसमें क्या है, एसी को सप्लाई करके इसे डीसी बोर्ड में कन्वर्ट करके फिर इसको इक्विपमेंट को चलाता है। आइए सीखते हैं कैसे एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को मेनली दो किस्म का कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ता है। एक है ट्रांसफार्मर, दूसरा है रेक्टिफायर। अभी ट्रांसफार्मर अलग-अलग किस्म का होता है, जिस वोल्टेज की ज़रूरत पड़ता है उसी हिसाब से इसको स्टेप डाउन करके इसको बनाया जाता है। और दूसरा है रेक्टिफायर। रेक्टिफायर तीन किस्म का होता है, एक है half wave rectifier, full wave rectifier और तीसरा है ब्रिज रेक्टिफायर। रेक्टिफायर में क्या होता है, डायोड लगा जाता है। डायोड, डायोड का काम यह है एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। इसमें दो एंड होता है, एक है कैथोड, एक है एनोड। हालांकि इसके अंदर से जब एसी फ्लो होता है तो ये पॉजिटिव को पास कर देता है और नेगेटिव को अपोज करता है। चलिए थोड़ा बारीकी से इसको समझें। मान लीजिए 12 वोल्ट की डीसी की ज़रूरत है, तो पहले हम लोग इसको एसी से स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा के 12 वोल्ट में एसी में ले आएंगे। उसके बाद इसको एसी को एक ब्रिज रेक्टिफायर के थ्रू इसको अर्थात करंट को फ्लो कराएंगे। ब्रिज रेक्टिफायर में चार डायोड लगा होता है, जिसको दोनों का मुंह एक साइड होता है, अर्थात कैथोड एक साइड होता है और दोनों का एनोड एक साइड होता है। जब ट्रांसफार्मर के थ्रू ये करंट फ्लो होगा तो इसमें क्या है, जो पॉजिटिव करंट है इसको पास कर देगा, अर्थात कैथोड के थ्रू हम उसको कलेक्ट कर लेंगे, और दूसरा जो नेगेटिव इसको अपोज करेगा उसको हम एनोड के थ्रू उसको कलेक्ट करेंगे। आगे इसमें अलग-अलग पीसीबी में कैपेसिटर या दूसरा कंपोनेंट लगा के अलग-अलग हिसाब में इसको यूज करते हैं। एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए मेन रेक्टिफायर ही होता है। अगर दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको सही लगा तो please subscribe my channel and like and share, और थैंक यू फॉर वॉचिंग।